और चलिए हम अपनी चर्चा को जारी रखेंगे, लेकिन फिलहाल हम आपको बता देते हैं कि एक बड़ी खबर यहाँ पर मिल रही है। बड़ी खबर यह है कि दक्षिण कन्नड़ से, कर्नाटक से हम आपको बता दें कि कैप्टन ब्रिजेश जो है वो जीत चुके हैं, भाजपा से वो जीत चुके हैं। तकरीबन अगर मैं बात करूं तो एक लाख मतों से वो जीते हैं। दक्षिण कन्नड़ एक लाख पचास हजार मतों से वो जीते हैं। वहीं कर्नाटक के हावेरी से अगर हम बात करें तो बसवराज बोम्मई भाजपा से हैं ये भी, और ये भी तिरालीस हजार मतों से जीते हैं। तिरालीस हजार पाँच सौ तेरह मतों से ये जीत चुके हैं। ये अब तक की घोषणा हो चुकी है। आगे बताएं आपको कर्नाटक गुलबर्गा से कांग्रेस के प्रत्याशी राधा कृष्ण ये आगे हैं, सत्ताईस हजार दो सौ पांच मतों से जीते हैं। बता दें, माफी चाहेंगे आपको, आगे हैं नहीं, ये जीत चुके हैं और काउंटिंग पूरी हो चुकी है यहाँ पर। अगले क्रम में कर्नाटक से कोलार से एम मल्लेश बाबू ये इकहत्तर हजार वोटों से जीत चुके हैं लगभग। ये जो है ये लगभग मैं आपको बता रही हूँ। और अगर हम बात करते हैं रायपुर की, तो अभी हमने बताया था कि रायपुर छत्तीसगढ़ से बृजमोहन अग्रवाल, अजय बृजमोहन जिन्हें कहा जाता था, ये एक बड़े मतों से जीते हैं, लगभग तीन लाख तिरालीस हजार मतों से ये जीत चुके हैं, तीन लाख तैंतीस हजार। इधर इंदौर की अगर बात करें तो इंदौर में भाजपा के प्रत्याशी शंकर लालवानी जीत चुके हैं, दस हजार आठ सौ, एक लाख, दस लाख, माफी चाहेंगे एक लाख, क्योंकि जल्दी जल्दी ये स्क्रीन जो है वो आगे बढ़ रहा है, हमारी पूरी टीम पीछे बैठी हुई है, वो भी बड़ी हड़बड़ी में है आपको अपडेट बताने के लिए, तो स्क्रीन से वो बहुत जल्दी से सरक जा रहा है, इसलिए हम देख नहीं पा रहे थे, माफी चाहेंगे।
दस लाख। दस लाख दस लाख। सबसे बड़ी जीत देश की। दस लाख।
इंदौर एक ऐसा क्षेत्र था जहां पर नोटा ने भी बहुत ज्यादा वोट्स मिले हैं। इंदौर से बात करते हैं शंकर लालवानी आगे, भाजपा प्रत्याशी। टीकमगढ़, मध्य प्रदेश टीकमगढ़ से भाजपा जीत चुकी है, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार आगे जीत चुके हैं। आपके पार्टी आपसे गुरमीत सिंह मितहेयर ये संगरूर पंजाब से जीत चुके हैं, इसकी भी घोषणा हो चुकी है, आप पार्टी का खाता खुल चुका है। मेघालय की अगर बात करें, मेघालय के तुरा से तो सलेंग संगमा कांग्रेस के प्रत्याशी ये जीत चुके हैं, यहाँ काउंटिंग पूरी हो चुकी है। ये जो अभी आपको बताया जा रहा है यहाँ पर काउंटिंग पूरी हो चुकी है और ये प्रत्याशी जो हैं ये जीत चुके हैं। कर्नाटक का फिर से मांड्या यहाँ कर्नाटक में है, वहां से एच डी कुमार स्वामी ये जीत चुके हैं। पंजाब फतेहगढ़ साहिब की अगर बात करें तो यहां से अमर सिंह कांग्रेस जीत चुकी है।
कर्नाटक के चित्रदुर्ग से गोविंद करजोल, गोविंद करजोल ये भाजपा प्रत्याशी हैं और ये जीत चुके हैं। आठ बजे से यहाँ पर काउंटिंग चल रही थी और ये जो है ये फाइनल रिजल्ट है। पंजाब जालंधर से अगर बात करें तो चरणजीत सिंह चन्नी ये कांग्रेस के प्रत्याशी ये जीत चुके हैं। और इसी कड़ी में राजस्थान जयपुर से मंजू शर्मा जी जीत चुकी हैं, भाजपा के प्रत्याशी रही हैं ये।
पंजाब साफ हो गया, हरियाणा साफ,
केरल अलाथूर से के राधाकृष्णन ये जीत चुके हैं। केरल में बीजेपी ने दावा किया था कि वो बहुत बेहतर प्रदर्शन करेगी।
उड़ीसा ने उड़ीसा ने साथ दिया।
गुजरात भाजपा का गढ़, वापस यहाँ भाजपा की जीत हुई है भाजपा के सूरत से मुकेश कुमार चंद्रकांत दलाल। चलिए अब हम वापस अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और चर्चा को आगे बढ़ाते हुए आ, मैं आपसे जानना चाहूंगी कृष्णा जी, कई मामलों में यह चुनाव ऐतिहासिक रहा है। इंदौर की अगर हम भी हमने देखा यहाँ पर रिजल्ट, इंदौर से नोटा को एक लाख से ज्यादा वोट मिला है। आपको क्या लगता है कि ये भी तो एक ऐतिहासिक है ना? अभी तक ऐसा अभी तक तो नहीं हुआ था कि किसी नोटा को एक लाख मिला हो।
नहीं देखिए, नहीं देखिए, वो बताया गया था वहाँ के जो मतदाता हैं, देखिए हर पार्टी के अपनी एक वोट बैंक रहती है। जब वहाँ से कांग्रेस के प्रत्याशी बैकआउट कर गए थे चुनाव से और उनने मैदान जब छोड़ दिया था तो कांग्रेस की तरफ से बाकायदा ये ऑफिशियली व्हिप भी जारी किया गया था कि जो उनके समर्थक हैं वो नोटा में वोट डालें। तो उस दृष्टि से वो गया है।
जी।
ये मैंडेट नहीं है अमृता जी, ये इसको हम मैंडेट नहीं मान सकते। ये जो कांग्रेस का जो एन ब्लॉक वोट बैंक है वो उसमें कन्वर्ट हुआ है, तो इसको हम जनाधा JANADESH के रूप में नहीं देख सकते।
हम्म। हम्म। चलिए अनिल जी, विपक्ष पूरा साफ हो जाएगा ये कहा जा रहा था चुनाव के पहले, लेकिन अभी जो रिजल्ट आ रहे हैं खासकर दक्षिण में अगर देखते हैं तो यहाँ पर भाजपा अपना खाता नहीं खोल पा रही है।
जी।
लगता है कि भाजपा में और ज्यादा वर्कआउट करने की जरूरत है भाजपा को।
देखिए अमृ देखिए अमृता जी, भाजपा तो हमेशा वर्कआउट में ही रहती है। उसके जितने अलग-अलग चुनाव हुए, अलग-अलग रणनीति, अलग नेतृत्व, अलग नीति शैली, सब कुछ अलग होता है। और इसीलिए बीजेपी जो है हमेशा गेन, दो, दो, दो सीटें लेकर के आती थी कभी वो पार्टी उन्नीस सौ बयानवे तक में।
हम्म।
उसके बाद आज आप देखिए कि पिछली बार तो 400 से ज़्यादा पार होने आगे हो गया था और इस बार भी बीजेपी अच्छे बहुमत के साथ आएगी, मुझे ऐसा लगता है। जहाँ तक आप बात कर रही थी कि ये जो विपक्ष जो किस तरह से गेन किया विपक्ष ने, देखिए कुछ राज्य होते हैं कि
अ, मैं अ, माफ माफ़ी चाहूँगी आपको रोक रही हूँ अमित जी, अ, अनिल जी।
जी। हम्म।
अ, तमिलनाडु का रिजल्ट अभी हमारे सामने है, ये रुझान है, रिजल्ट नहीं है। भाजपा यहाँ पर कोई सीट में आगे नहीं बढ़ रही है।
कहाँ पर?
तमिलनाडु, दक्षिण की हम बात कर रहे हैं।
तमिलनाडु में। देखिए, दक्षिण भारत के लिए एक चुनौती, हम, भाजपा के लिए चुनौती तो हमेशा से रहा है। हालांकि इस बार मोदी जी ने और बीजेपी ने स्ट्रेटजी बनाई, वहाँ मंदिरों में गए, वहाँ पर यात्राएं की, वहाँ पर रोड शो हुए, बाकायदा रोड शो हुए तमिलनाडु में, उन्होंने संगम में कन्याकुमारी भी गए वो।
तमिलम संगम किया गया यहाँ पे।
लेकिन वोटिंग के पहले आप देखिए कि वहाँ बीजेपी ने कितनी मेहनत की। तमिलनाडु में उन्होंने एक आईपीएस, रिटायर्ड आईपीएस को कमान सौंपी जो यंग एज के थे, और उन्होंने वहाँ पे करिश्मा भी किया। तो कुछ सीटें, एक दो सीटें ऐसा लग रहा था कि तमिलनाडु में बीजेपी की आ सकती है, और अभी तो परिणाम समय बाकी है, हो सकता है वहां से कुछ सीटें बीजेपी जीते।
हम्म।
लेकिन आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल, केरल में भी कृष्णा जी बैठे हैं, ज़्यादा एक्सपर्ट हैं वहाँ के, वहाँ भी देखिए एक दो सीटें बीजेपी वहाँ जीत रही है। आंध्र प्रदेश में तो वो विधानसभा में भी आ रही है और तेलुगु देशम पार्टी के साथ वहाँ पर भी बीजेपी की बल्ले बल्ले है। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि इन दक्षिण भारत इलाकों में जो हिंदुत्व था वो इतने सालों तक वोटों में कन्वर्ट नहीं हो पा रहा था।
हम्म।
बीजेपी ने ये रणनीति ये बनाई कि वो जो हिंदुत्व है, जो सांस्कृतिक और संस्कृति के तौर पर अभिमात है, उस वोट बैंक को बीजेपी कैसे अपने पाले में कर पाती है।
हम्म।
और इसीलिए मोदी जी ने इस बार जितने प्रयास करने थे, जितनी रणनीति बनानी थी उन राज्यों में बनाई, खूब जम के प्रचार भी किया, नया नेतृत्व वहां पे खड़ा किया, और पूरी बीजेपी ने कोशिश की कि इन राज्यों से हमें अब बढ़ना चाहिए। तो बीजेपी यूपी में थोड़ा कमजोर हो सकती है, हरियाणा और पंजाब में थोड़ा उसको नुकसान हो सकता है, लेकिन उसके लिए सबसे बड़ा प्लस ये कि अब दक्षिण में उसका खाता खुल गया है, दक्षिण में उसकी अच्छी पेट जमने जा रही है।
हम्म। जी।
पश्चिम बंगाल में भी कांग्रेस जरूर कह सकती है कि बीजेपी वहां नुकसान में है, लेकिन कृष्णा दास जी भी जानते हैं कि कहां कांग्रेस बीजेपी एक सीट नहीं जीत पाती थी पश्चिम बंगाल से। आज वहां पे लीडर ऑफ अपोजिशन है, वहां अपोजिशन में सबसे बड़ी पार्टी है बीजेपी विधानसभा में। लोकसभा में भी आप देखिए पिछली बार तो 50% से ज्यादा सीटें बीजेपी ने जीत ली थी, इस बार चार पांच सीटों का नुकसान जरूर हुआ है, लेकिन उसे वो दूसरे राज्यों से गेन कर रही है।
हम्म।
जैसे कि आप उड़ीसा देखिए, बल्ले बल्ले उड़ीसा में तो पहली बार नवीन पटनायक वहां सरकार नहीं बनाएंगे, बीजेपी विधानसभा में सरकार बनाने जा रही है।
हम्म।
लोकसभा में बीजेपी को 15 से ज्यादा सीटें वहां पर हासिल हो रही हैं। तो ऐसा नहीं है जो राज्य कुछ खोए हैं उन दूसरे राज्यों को बीजेपी ने पा लिया, वहां उसको कवर अप करेगी। और मुझे लग रहा है कि देर रात तक रिजल्ट आते आते बीजेपी सरकार बनाने की स्थिति में होगी।
बिल्कुल। आ, कृष्णा जी, वेस्ट बंगाल की ही चर्चा को हम आगे बढ़ाते हैं तो वेस्ट बंगाल में श्रेष्ठ प्रदर्शन करेगी ऐसा नरेंद्र मोदी जी ने कहा था। आपको लगता है कि ये श्रेष्ठ प्रदर्शन है? क्योंकि अगर हम, आ, मैं चाहूंगी कि एक बार वेस्ट बंगाल का जो अभी अपडेट है वो दिखाया जाए स्क्रीन पर।
नहीं।
जी, ये अपडेट हमारे सामने है। यहाँ पर भाजपा जो है ये 12 सीट पर है, यहाँ रुझान बता रहे हैं, ये परिणाम नहीं है, ये हम अपने दर्शकों को बता देते हैं। और मैं पिछले एक घंटे से नज़र बनाई हुई हूँ, ये 11 12 10 हो रहा है ये रुझान। आपको लगता है कि ये बेस्ट परफॉर्मेंस है बीजेपी का?
नहीं, बिल्कुल नहीं। बीजेपी एक्सपेक्टेशन से बहुत लो है ये। बीजेपी इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट की थी वेस्ट बंगाल में, लेकिन वहाँ पर जो समीकरण कुछ कुछ और बदले हैं, जैसे कम्युनिस्ट और कांग्रेस की इक्वेशन एक साथ आए हैं। तो आप देखिएगा कि जो वायनाड में राहुल गांधी जी के खिलाफ जो व्यक्ति चुनाव लड़े हैं वो आके कांग्रेस के लिए यहाँ पर प्रचार कर रहे हैं। तो इस तरीके का एक इक्वेशन जो है वो आप बंगाल में ही देख पाएंगे। तो बंगाल में इस तरीके का जो स्प्लिट हुआ वोट, हम उसको मान सकते हैं कि जो तृणमूल और बीजेपी का अगर बाइपोलर कॉन्टेस्ट रहता तो मुझे लगता है अमृता जी कुछ वहाँ पर इक्वेशन चेंज होती, लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
हम्म।
वहाँ ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट हुआ और ट्रायंगुलर में बीजेपी को उसका नुकसान उठाना पड़ा।
टीएमसी को यहाँ से उन 22 सीटों पर यहाँ पर उनका रुझान नजर आ रहा है। बीजेपी ने कोई भी कसर नहीं छोड़ी थी। संदेश खाली का जो भी वहां पर मामला उठा, जिसको मुद्दा बनाया गया था, उसमें जिस व्यक्ति का नाम आया, यह कहा गया था कि वह टीएमसी से जुड़ा हुआ व्यक्ति है और पीड़ित महिला को यहाँ पर टिकट भी दिया गया। आपको लगता है कि बीजेपी को इसका भी फायदा वहां पर नहीं हुआ?
नहीं मिल पाया, क्योंकि देखिए वो एनकैश नहीं हो पाया। हम देखिए हर जगह वो प्रयोग सफल नहीं होता कि विक्टिम कार्ड अगर हम खेल रहे हैं तो बहुत ज़रूरी नहीं है कि वो हमको पूरा डिविडेंड देगा। कई जगह क्लिक कर जाता है, कई जगह नहीं करता। आप वहाँ के लैंडस्केप अलग होते हैं, पॉलिटिकल लैंडस्केप कई स्टेट्स के अलग होते हैं। बंगाल में संभवतः कि लोगों के बीच में वो संवेदनशीलता नहीं रही कि एक पीड़ित महिला जो थी उनके प्रति उनकी संवेदना नहीं जागी और उसका परिणाम हमको दिख रहा है।
जी, चर्चा हम आगे भी जारी रहेंगे, ले, रखेंगे, लेकिन दर्शकों को बता दें कि आज छत्तीसगढ़ सहित तमाम राज्यों में सांसद प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला होने वाला है।